हेलो बच्चे, बेटा आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं CLASS-11TH का चैप्टर नंबर 9 STRAIGHT LINE। तो STRAIGHT LINE का सबसे पहले हम INTRODUCTION देखेंगे, आराम से चैप्टर को समझना है, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है बच्चे, तो बड़े ध्यान से समझना भाई। पहले चैप्टर स्टार्ट करने से पहले पहले हम थोड़ा सा क्लास टेंथ का रिवाइज कर रहे हैं कि क्या-क्या चैप्टर हमें जरूरत है, क्लास टेंथ के कौन-कौन से टॉपिक की बच्चे हमें इसमें जरूरत है। तो बड़े ध्यान से आप इसमें समझना भाई। देखो बेटा, जैसे भाई हमारे पास एक सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें कार्टेशियन प्लेन की। तो कार्टेशियन प्लेन के अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं इसमें, जैसे बच्चे ये हमारे पास एक क्या है कार्टेशियन प्लेन, इसमें एक होता है हमारे पास एक्स एक्सिस और एक हमारे पास क्या होता है, तो ये हमारे पास हो गया मेरे बच्चे एक्स एक्सिस और ये हमारे पास क्या हो गया मेरे बच्चे वाई एक्सिस। अच्छा, हमेशा आपको ध्यान रखना है कि जो पॉइंट हम जब भी लेते हैं पॉइंट ऑन एक्स एक्सिस वो हमेशा क्या होता है मेरे बच्चे एक्स कोमा जीरो, और पॉइंट ऑन वाई एक्सिस वो बच्चे हम हमेशा क्या लेते हैं जीरो कोमा वाई मेरे बच्चे, ठीक है जी। तो हमेशा आपको पता होना चाहिए कार्टेशियन प्लेन जो दि-, बताता है एक्स एक्सिस को और वाई एक्सिस को, पॉइंट जो हमेशा होता है एक्स एक्सिस पे वो हमेशा क्या होता है एक्स कोमा जीरो, और पॉइंट जो हमेशा वाई एक्सिस पे होता है वो कितना होता है बच्चे वाई कोमा जीरो कोमा वाई बच्चे। अब समझना भाई बड़े ध्यान से, इसमें सब, उसके बाद हम दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे डिस्टेंस फॉर्मूला बच्चे, कि अगर कार्टेशियन प्लेन में अगर आपको दो कोऑर्डिनेट्स अगर आपको गिवन है बच्चे और उन्हें दो कोऑर्डिनेट्स की आपको डिस्टेंस निकालनी हो, एक कोऑर्डिनेट है ए और एक कोऑर्डिनेट है बेटा बी, ए कोऑर्डिनेट्स के बच्चे पॉइंट्स हैं, मतलब ए के जो पॉइंट्स हैं वो क्या क्या है बच्चे, मतलब ए के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो x one comma y one और बी के जो कोऑर्डिनेट्स हैं बेटा वो x two comma y two. मुझे इन दोनों के बीच की डिस्टेंस निकालनी है ए बी, तो बेटा फॉर्मूला हो जाएगा अंडर रूट वो x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर बच्चे, और उस पूरे का बेटा क्या हो जाएगा भाई मॉडुलस, ठीक है जी। चलिए जी, अगर हम नंबर सेकंड नंबर थर्ड की अगर हम बच्चे बात करें, अब हम नंबर थर्ड की बात करेंगे भाई, अब हम बात करेंगे इसमें सेक्शन फॉर्मूला, जो अभी हम क्लास टेंथ का पढ़ रहे हैं, सेक्शन फॉर्मूला। सेक्शन फॉर्मूला क्या होता है मेरे बच्चे, जब एक लाइन सेगमेंट को, ये एक लाइन सेगमेंट है ए बी, एक लाइन सेगमेंट है ए बी, ए के कोऑर्डिनेट्स हैं बेटा x one comma y one और बी के कोऑर्डिनेट है बेटा x two comma y two, और पॉइंट एक सी है जिसके कोऑर्डिनेट है एक्स कोमा वाई और इसको m one ratio m two में डिवाइड कर रहा है। अच्छा, जो पॉइंट सी है वो इसके कहाँ पर बैठा हुआ है इंटरनली, तो जो हम फॉर्मूला पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं बेटा इंटरनली का, मतलब जब पॉइंट उसको इंटरनली डिवाइड कर रहा है बच्चे, तो क्या हो जाएगा भाई आपके पास x इक्वल टू होगा m one x two plus M two X one upon में M one plus M two बेटा, और y इक्वल टू हो जाएगा बेटा M one Y two plus M two Y one upon में M one plus M two बेटा, ठीक है जी। अब अगर वो उसको एक्सटर्नली डिवाइड करेगा, तो जब वो उसको एक्सटर्नली डिवाइड करेगा भाई, तो तब फॉर्मूला देखिए, और एक्सटर्नली कैसे हम बात कर रहे हैं, एक्सटर्नली जब उसको वो डिवाइड करेगा कि ये हमारे पास एक क्या है, लाइन सेगमेंट, ये हमारे पास एक लाइन सेगमेंट है, और ये क्या है मेरे बच्चे, इसके कोऑर्डिनेट है ए और ये है मेरे बच्चे बी, ठीक है जी। और इसको अब कोई पॉइंट सी जो है वो बाहर लाई कर रहा है इसके, यहाँ पर है वो बाहर, बाहर है बच्चे वो इसके, और इसको बाहर से वो उसको लाई कर रहा है। तो बड़े ध्यान से समझना, ये पॉइंट सी है जिसके बाहर लाई कर रहा है, और बेटा एक्स के जो, जो, जो ए के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो है X one comma Y one, B का जो कोऑर्डिनेट है वो X two comma Y two, और सी का जो कोऑर्डिनेट है वो X two, X comma Y बच्चे, एक्स कोमा वाई। अब जो पॉइंट सी है वो इस लाइन सेगमेंट को एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा है, मतलब उसके बाहर लाई कर रहा है। तो यहाँ से यहाँ तक का रेशियो आपका कितना हो गया एम वन, और ये वाला रेशियो आपका कितना हो गया एम टू मेरे बच्चे। तो बेटा क्या फॉर्मूला होता है कोऑर्डिनेट निकालने का, जो पॉइंट एक्सटर्नली डिवाइड करता है, M one Y two minus M two Y one upon में M one minus M two, और वाई इक्वल टू होता है बेटा एम वन, सॉरी सॉरी बच्चे, सॉरी सॉरी, यहाँ पर ही आएगा M one X two, M one X two minus M two X one upon में M one minus M two, और यहाँ पर ही आएगा बच्चे आपका M one Y two minus M two Y one upon में M one minus M two बेटा। ये आपका कोऑर्डिनेट निकालने का फॉर्मूला हो गया जब एक पॉइंट उसको एक्सटर्नली, एक लाइन सेगमेंट को एक्सटर्नली क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है बच्चे। अब हम बात करेंगे यहाँ से mid point formula. Mid point formula क्या होता है भाई, उसको भी समझिए आप बड़े ध्यान से। मिड पॉइंट फॉर्मूला, ठीक है जी, क्या होता है समझिए। जब एक लाइन सेगमेंट, ये एक लाइन सेगमेंट है ए बी, जिसके कोऑर्डिनेट है X one comma Y one, जिसका ये कोऑर्डिनेट है X two comma Y two, जिसको पॉइंट एक सी है जिसके कोऑर्डिनेट है X one comma Y, X comma Y, और इसको इक्वली पार्ट में डिवाइड कर रहा है, तो सी पॉइंट इसका मिड पॉइंट बन गया। तो बेटा फॉर्मूला होता है x equal to X one plus X two upon में टू comma y equal to बेटा y one plus y two upon में टू। ये होता है बच्चे फॉर्मूला निकालने का एक्स और वाई, इसमें एक्स इक्वल टू हो गया x one plus x two upon में टू और y equal to y one plus y two upon में टू। ये हम पढ़ के आए हैं क्लास टेंथ में। और हम देख लेते हैं क्लास टेंथ का थोड़ा सा पार्ट। चलिए बच्चे, हमें बात करना है किसकी, area of triangle. Area of triangle निकालना और सीखेंगे बच्चे। ये हमारे पास एक ट्राइंगल है और इस ट्राइंगल के आपको तीनों वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट्स आपको पता है। ए के कोऑर्डिनेट्स हैं बेटा x one comma y one, B के कोऑर्डिनेट है x two comma y two और सी का कोऑर्डिनेट है x three comma y three. बेटा आपको निकालना है एरिया ऑफ ट्राइंगल। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल, ट्राइंगल का जो फॉर्मूला होगा वो half of x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two. बेटा ये होगा एरिया ऑफ ट्राइंगल निकालने का फॉर्मूला। अब आप बड़े ध्यान से समझेंगे भाई, बड़े ध्यान से बात करेंगे बच्चे हम कोलिनियर। कोलिनियर पॉइंट क्या होता है, कोलिनियर का मतलब क्या होता है, when three और more points lie in a same line. जब तीन या तीन से ज्यादा पॉइंट्स एक ही लाइन में लाई करते हैं तो उन पॉइंट्स को हम क्या बोलते हैं, कोलिनियर। अब आप बड़े ध्यान से समझना बेटा, बहुत ही ध्यान से। जैसे बच्चे मैंने बोला ये एक लाइन है, अब तीन पॉइंट्स, एक दो तीन, ये है ए, ये बी, ये सी, इनके कोऑर्डिनेट्स हैं x one comma y one, x two comma y two और x three comma y three. अगर ये तीनों पॉइंट्स एक ही STRAIGHT LINE में लाई कर रहे हैं तो इनका एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या हो जाएगा मेरे बच्चे, मतलब कोई भी ट्राइंगल नहीं बनेगा, तो ट्राइंगल नहीं बनेगा तो एरिया कितना हो जाएगा, जीरो। तो अगर कोलिनियर प्रूफ करना हो तो अगर area of triangle equal to zero के आ जाए तो मतलब पॉइंट्स आर कोलिनियर बच्चे। तो यहाँ तक हमारा जो पार्ट है वो क्लास टेंथ का खत्म होता है। अब यहाँ से हम बात करेंगे CLASS-11TH की। अब आगे समझना है बड़े ध्यान से STRAIGHT LINE को। CLASS-11TH में अब हम पढ़ने जा रहे हैं कि क्या-क्या है। ये हमने कोऑर्डिनेट्स का थोड़ा सा पार्ट पढ़ा था जो हमारा क्लास टेंथ में था बच्चे, ठीक है जी। चलिए जी, अब समझना बड़े ध्यान से। चलिए जी, पहले हम बात करेंगे बच्चे, आ जाइए, पहले हम समझेंगे स्लोप ऑफ ए लाइन।
स्लोप ऑफ ए लाइन। तो बड़े ध्यान से समझना, टॉपिक है स्लोप ऑफ ए लाइन। तो उसको समझने के लिए पहले हमें कुछ और बातों को समझना है। ये कार्टेशियन प्लेन है, इस प्लेन के अंदर ये कार्टेशियन प्लेन है और इस प्लेन में ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। अब बेटा एक लाइन है, एक क्या है, एक लाइन है, एक लाइन है, ये रही एक लाइन जो इस कार्टेशियन प्लेन में से पास हो रही है और एक्स एक्सिस को कट करती हुई जा रही है और एक्स एक्सिस के साथ एक एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एक एंगल बना रही है थीटा। इस एंगल को बोलते हैं इंक्लाइनेशन ऑफ ए लाइन मेरे बच्चे, जिसको हम डिनोट करते हैं किससे, थीटा से। मतलब कि ये लाइन एक्स एक्सिस की तरफ को कितनी झुकी हुई है या एक्स एक्सिस के साथ कितने डिग्री का एंगल बना रही है, उसी को हम बोलते हैं इंक्लाइनेशन ऑफ ए लाइन या इंक्लाइनेशन एंगल। बच्चे एक्स एक्सिस के साथ ये कितने डिग्री का एंगल बना रही है इन पॉजिटिव डायरेक्शन में, ठीक है, या इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, उसी को बोलते हैं इंक्लाइनेशन ऑफ ए लाइन। अब बड़े ध्यान से समझना बेटा, ये जो इंक्लाइनेशन ऑफ लाइन है, अब मैं इसको थोड़ा सा अगर आपको दिखाऊं तो ये क्या-क्या हो सकता है, कितने कितने डिग्री का ये हो सकता है, ये अब आपको समझना है, ठीक है जी। तो आप देखो कि अगर ये ऐसे हो जाए तो मतलब अब ये एंगल बिल्कुल कितने डिग्री का हो गया, जीरो डिग्री का। चलो थोड़ा सा और समझते हैं, थोड़ा सा अगर ये देखो ना, अब एंगल कितने डिग्री का बन गया, बिल्कुल जीरो डिग्री का बन गया बच्चे। अब एंगल कितने डिग्री का बना है, जीरो डिग्री का बच्चे, है ना, जीरो डिग्री का ये अब आपका एंगल बना इसमें। तो पहले तो आपको पता चला कि थीटा जो है वो आपका कितना हो सकता है, जीरो डिग्री। जब वो जीरो डिग्री हो सकता है, जब वो जीरो डिग्री हो सकता है तो समझना भी, जब वो जीरो डिग्री हो सकता है, अभी देखते हैं थोड़ा सा हिल गया अभी ये, है ना, हाँ अब समझो बच्चे, तो ये जो थीटा है हमारे पास, ओहो ये सारा हिल रहा है, कोई बात नहीं, अभी इसको दोबारा देख, आ जाओ बच्चे। चलिए जी, अब ये जो थीटा है ये हमारे पास पहले जीरो डिग्री का हो सकता है, जीरो के बाद ये एक्यूट हो सकता है, एक्यूट के बाद ये नाइन्टी डिग्री हो सकता है जो एक्स एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है, उसके बाद फिर ये ऑब्ट्यूस भी हो सकता है, और फिर ये घूम के कितने डिग्री का हो सकता है, वन एट्टी डिग्री का हो सकता है मेरे बच्चे। तो बड़े ध्यान से समझना कि जो इंक्लाइनेशन ऑफ लाइन होता है वो जीरो डिग्री से बड़ा होता है और वन एट्टी डिग्री से छोटा होता है। मतलब एक लाइन एक्स एक्सिस के साथ जो जो एंगल्स बना सकती हैं वो एंगल होते हैं हमेशा जीरो डिग्री से बड़े और 180 डिग्री से छोटे, जो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एक लाइन एक्स एक्सिस के साथ बना सकती है। तो इंक्लाइनेशन ऑफ ए लाइन जो होता है वो हमेशा जीरो डिग्री से कितना होता है, 180 डिग्री तक होता है बच्चे। अब बड़े ध्यान से समझना भाई, अब इस स्लोप की कहानी को समझेंगे बड़े ध्यान से, बहुत ही ध्यान से बच्चे। अब ये स्लोप होता क्या है, स्लोप समझना भाई। अब स्लोप की कहानी को पढ़ने जा रहे हैं अब हम, समझना बच्चे स्लोप। अब देखो जरा स्लोप होता क्या है। ये जो एक लाइन है, ये जो एक लाइन है, ये एक्स एक्सिस के साथ एक एंगल बना रही है, कौन सी डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और इस एंगल को हम बोलते हैं थीटा, या इनक्ला थीटा से डिनोट करते हैं, और इंक्लाइनेशन ऑफ ए लाइन हम इसको बोलते हैं बच्चे। अब स्लोप क्या होता है? स्लोप ये बताता है, स्लोप ये कहता है कि जो कोई लाइन है वो एक्स एक्सिस की तरफ उसका कितना झुकाव है, तो उसको बोलते हैं हम उसका क्या, स्लोप। कि अगर आपको ये निकालना हो कि कोई लाइन, जैसे बच्चे मैंने बोला ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन है और इस ये एक लाइन है, इसका झुकाव एक्स एक्सिस की तरफ कितना है, तो उस झुकाव को ही बोलते हैं स्लोप ऑफ ए लाइन। अब वो कैसे निकालते हैं उस चीज को समझना बेटा बड़े ध्यान से। अब ये जो झुकाव है, ये जो झुकाव है ये दो चीज पे डिपेंड है। अब ये दो चीज पे डिपेंड है, किस किस पर, एक तो यहां से परपेंडिकुलर और एक किस पर, बेस पर। अब अगर तुम इस झुकाव को नीचे की तरफ करोगे, झुकाव अगर कम होगा, मतलब झुकाव अगर बढ़ेगा, नीचे की तरफ आएगा, झुकाव बढ़ेगा, तो परपेंडिकुलर हाइट थोड़ी सी कम होगी। इस लाइन को आप पीछे तक खींचते हो तब भी थोड़ा सा झुकाव पे क्या आएगा, फर्क आएगा। तो झुकाव दो चीजों पे डिपेंड है। यहाँ पर एक कौन सा ट्राइंगल बन रहा है, राइट एंगल ट्राइंगल। झुकाव दो चीजों पे डिपेंड है, एक परपेंडिकुलर पे और एक बेस पर। तो मतलब झुकाव जो डिपेंड है वो है किस पर, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, जिसको हम डिनोट किससे करते हैं, टेन थीटा से। तो इस टेन थीटा को ही हम बोलते हैं स्लोप ऑफ ए लाइन, जिसको आप डिनोट करते हैं एम से। तो एम बराबर होता है टेन थीटा के। तो स्लोप ऑफ ए लाइन जिसको हम डिनोट करते हैं एम से, जो और, और एम किसके बराबर होता है मेरे बच्चे, टेन थीटा के। इसी को हम बोलते हैं स्लोप ऑफ ए लाइन। ठीक है जी। अब समझो आप बड़े ध्यान से, अब ये देखो जरा बड़े ध्यान से कि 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 थीटा क्या नहीं हो सकता 90 डिग्री। क्यों? क्योंकि जैसे ही आप इसमें tan 90 की वैल्यू रखोगे, tan 90 की वैल्यू क्या होती है, not define, तो थीटा क्या नहीं हो सकता 90 डिग्री। तो इसीलिए इंक्लाइनेशन ऑफ लाइन हमेशा 0 डिग्री से 180 डिग्री तो होता है, बट इसलिए थीटा भी क्या नहीं रख सकते हम, 90 डिग्री हम कभी भी नहीं रख सकते, क्योंकि 90 डिग्री अगर होगा, अगर ये लाइन बिल्कुल 90 डिग्री हो जाएगी तो इसका कोई भी झुकाव एक्स एक्सिस की तरफ, मतलब ये किसी भी झुकाव के साथ एक्स एक्सिस की तरफ ये कोई भी झुकाव एंगल नहीं बना रही है, तो थीटा क्या नहीं होता, 90 डिग्री। तो एम स्लोप जो होता है वो किससे डिनोट करता है, एम से, जो बराबर किसके होता है, टेन थीटा के बच्चे। यहाँ तक समझ में आपको आ गया होगा। तो जो स्लोप होता है लाइन का वो ये बताता है कि कोई लाइन एक्स एक्सिस की तरफ कितना झुकी हुई है, उसी को हम उसका क्या बोलते हैं बच्चे, स्लोप बोलते हैं। ठीक है जी, चलें हम तो बड़े ध्यान से समझना, बहुत ही ध्यान से। चलिए जी आगे की बात करेंगे बच्चे हम, नंबर नेक्स्ट टॉपिक। चलिए बच्चे अब हम बात करेंगे स्लोप। स्लोप मतलब झुकाव निकालना है ऑफ ए लाइन का when it pass through two points, जब वो दो पॉइंट से पास हो रही है बच्चे। ठीक है जी, आप समझो पहले बड़े ध्यान से। ये हमारे पास एक कार्टेशियन प्लेन है जिसको हम बना रहे हैं। ठीक है जी, अब इस कार्टेशियन प्लेन में से ये एक लाइन है जो पास हो रही है, ये एक लाइन है जो पास हो रही है और ये एक्स एक्सिस के साथ एक एंगल बना रही है बच्चे थीटा, और इन कौन सी डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। When slope of a line जब when it pass the two points, अब इस पे दो पॉइंट्स हैं जिससे पास हो रही है। पहला पॉइंट है ए, दूसरा पॉइंट है बी, और ए का जो कोऑर्डिनेट है वो है X one comma Y one, B का जो कोऑर्डिनेट है वो है X two comma Y two. अब समझना बेटा बड़े ध्यान से, बहुत ही ध्यान से, यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है उसको थोड़ा देखते हैं। ये डिस्टेंस हो गई एक्स वन, ये डिस्टेंस हो गई वाई वन, यहाँ का पॉइंट का नाम मैंने लिख लिया डी। अब बच्चे समझना बड़े ध्यान से, यहां से यहां की जो डिस्टेंस है वो कितनी है एक्स टू, और ये कंप्लीट डिस्टेंस कितनी है वाई टू। मैंने इसका नाम लिख लिया ई। तो कोई बच्चा आराम से जरा देख के ये बताइए कि मेरे बच्चे डी कितना होगा। डी आपका हो जाएगा X two minus X one, X two minus X one. अब यहां तक आप समझिए, यहां से हमने लाइन ड्रॉ करी, इसका हमने नाम लिख लिया पी। तो अब आप मुझे ये बताइए बच्चे बड़े ध्यान से कि आपकी बीपी कितनी हो जाएगी जब ये वाई टू है, ये वाई वन है, ये कितना बच गया Y two minus Y one. जब ये X two minus X one है तो ये भी कितना होगा X two minus X one, X two minus X one बेटा।
X two minus X one, ये आपका हो जाएगा X two minus X one. अब आप बड़े ध्यान से समझना भाई, बड़े ध्यान से, कि अगर ये वाला एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल भी क्या होगा, थीटा, क्योंकि एपी पैरेलल होगी एक्स एक्सिस के, तो कोरस्पॉन्डिंग एंगल हो गए। अब एक सुंदर सा राइट एंगल ट्राइंगल बन रहा है, इन ट्राइंगल इसमें ए पी बी में, ए पी बी में टेन थीटा बराबर होता है परपेंडिकुलर अपॉन में बेस के, और टेन थीटा परपेंडिकुलर कितना है वहां से y two minus y one upon में, ये y two minus y one है यहाँ पर, अपॉन में x two minus x one बेटा, और टेन थीटा को हम स्लोप बोलते हैं जिसको एम से डिनोट करते हैं, तो y two minus y one upon में x two minus x one. जब दो पॉइंट्स आपको गिवन होते हैं तो स्लोप निकालने का फॉर्मूला होता है y two minus y one upon में x two minus x one आपका फॉर्मूला होता है। यहां तक आपको बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, ठीक है बच्चे। तो आराम से यहाँ तक आप वीडियो को आराम से विराम दे के क्वेश्चन को लिख सकते हैं, ठीक है जी। चलिए जी, मतलब क्वेश्चन नहीं, सॉरी, मतलब उस कॉन्सेप्ट को लिख सकते हैं। चले बच्चे आगे, चलिए बच्चे अब हम बात करेंगे slope of a line, slope of lines, slope of lines, slope of lines when they are parallels, ठीक है मेरे बच्चे। जब वो दोनों लाइंस क्या होती हैं, पैरेलल होती हैं, तो उनके स्लोप की हम बात करेंगे, ठीक है जी। तो ये हमारे पास एक कार्टेशियन प्लेन है और इस प्लेन में से बच्चे दो लाइंस पास हो रही हैं, एक लाइन ये रही और एक लाइन बच्चे ये रही, ये दो पैरेलल लाइंस हैं। आराम से समझना बेटा, ये लाइन है हमारे पास L1, ये लाइन हमारे पास L2, ये स्लोप बना रही है, सॉरी ये एंगल बना रही है थीटा वन, ये एंगल बना रही है बेटा थीटा टू, ठीक है बच्चे। ये इंक्लाइनेशन ऑफ लाइन, ये भी इंक्लाइनेशन ऑफ लाइन, क्योंकि जो एंगल बन रहा है ये एक्स एक्सिस के साथ बन रहा है, कौन सी डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ये भी एक्स एक्सिस के साथ एंगल बन रहा है, कौन सी डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो बच्चे बड़े ध्यान से समझना, स्लोप ऑफ लाइन L1 बराबर होगा M1 के, और M1 बराबर हो गया, हो जाएगा मेरे बच्चे टेन थीटा वन के। Slope of line एल टू बराबर हो जाएगा एम टू के, तो एम टू बराबर हो जाएगा टेन थीटा टू के, हो जाएगा, है ना। क्योंकि जब एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन आपको पता होता है तो स्लोप निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है टेन थीटा। तो, अ, स्लोप को डिनोट किससे करते हैं, एम से। दो लाइन है एल वन और एल टू, तो एक का स्लोप हमने एम वन मान लिया और एक का स्लोप हमने एम टू मान लिया बेटा। तो एम वन बराबर किसके हो गया, एम टू के। अब बड़े ध्यान से देखना, क्या ये दोनों एंगल्स इक्वल होंगे, क्योंकि लाइंस एक दूसरे के पैरेलल हैं, तो ये एंगल्स हो गए कोरस्पॉन्डिंग एंगल। तो थीटा वन बराबर हो गया थीटा टू के, दोनों तरफ टेन से मल्टीप्लाई कर दी, तो टेन थीटा वन बराबर टेन थीटा टू के। जब टेन थीटा वन बराबर टेन थीटा टू का हो गया तो मतलब एम वन बराबर हो गया एम टू के। तो हम क्या लिखेंगे बच्चे, when two lines are parallel, parallel to each other, तो then their slopes are equal. तो जब दो लाइंस पैरेलल होती हैं तो उनके स्लोप्स आपस में क्या होते हैं बेटा, इक्वल होते हैं। तो यहाँ तक आपका कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो अपनी वीडियो को आराम से विराम देके आप लिख सकते हैं बच्चे। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की, ठीक है। Slope of lines, slope of lines, slopes of lines, slope of line, slopes of lines when they are perpendicular. Slope of lines की बात करेंगे जब वो दोनों एक दूसरे के क्या होती हैं, परपेंडिकुलर्स होती हैं। तो ये दो लाइंस हैं, ये सॉरी ये कार्टेशियन प्लेन है, इस प्लेन में से ये दो लाइंस पास हो रही हैं, एक लाइन ये रही, एक लाइन बच्चे ये रही, एक लाइन ये रही और एक लाइन बच्चे ये रही। और ये जो दोनों लाइंस है ना, ये एक दूसरे पर परपेंडिकुलर, एक दूसरे पर क्या है, परपेंडिकुलर। आराम से समझना, ये लाइंस एक दूसरे पर परपेंडिकुलर हैं, तो थोड़ा सा समझना बेटा। ये हमारे पास क्या है यहाँ पर एक्स एक्सिस, और ये हमारे पास क्या है वाई एक्सिस। ये लाइन है एल वन, ये लाइन है एल टू, ठीक है बेटा। ये यहाँ पर एक एंगल बन रहा है थीटा टू, यहाँ पर एंगल बन रहा है, आप कुछ भी मान सकते हो, थीटा वन थीटा किसी को भी मान सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। और ये लाइंस एक दूसरे पर क्या है, परपेंडिकुलर। यहाँ पर एंगल क्या बना हुआ है, 90 डिग्री का। अब आप बड़े ध्यान से समझेंगे, बहुत ही ध्यान से, तो slope of लाइन L1 बराबर M1, तो M1 बराबर हो गया tan थीटा वन के। Slope of line L2 बराबर हो गया M2 के, तो M2 बराबर हो गया tan थीटा टू के बेटा। और अब बड़े ध्यान से समझना कि जब थीटा टू क्या बराबर होगा 90 प्लस थीटा वन के, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, ये एक ट्राइंगल बना हुआ है, एक्सटीरियर एंगल का सम दो अपोजिट एंगल के सम के बराबर होता है। दोनों तरफ टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, टेन थीटा टू बराबर tan ninety plus theta one, तो tan theta two equal to tan ninety plus theta minus cot theta, tan theta two equal to minus one upon में टेन थीटा वन, क्योंकि टेन थीटा बराबर होता है, अ, वन अपॉन में कोट थीटा और कोट थीटा बराबर होता है वन अपॉन में टेन थीटा बच्चे। ये कौन है बेटा, M two equal to minus one upon में एम वन, इधर आ गया बेटा, तो M one dot M two किसके बराबर आ गया, माइनस वन के। इसका मतलब है कि इफ, कि इफ, आराम से देखना बेटा, if two lines are perpendicular to each other, तो then the product of their slopes is equal to minus one. तो अगर दो लाइंस एक दूसरे पे क्या होती हैं, परपेंडिकुलर, तो उनके स्लोप का प्रोडक्ट कितना होता है मेरे बच्चे, माइनस वन होता है, ठीक है ना। अगर एक लाइन का स्लोप एम वन है तो दूसरी लाइन का slope minus one by M one होगा बच्चे, मतलब दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल भी होते हैं। ये भी आप देख सकते हो कि एक एम वन है इधर चला गया तो एम वन बराबर हो गया माइनस वन अपॉन में एम टू के, मतलब दोनों एक दूसरे के क्या भी होते हैं, रेसिप्रोकल होते हैं बच्चे। दैट्स क्लियर, यहाँ तक आपको समझ में आ गई बात। चलिए बच्चे बड़े ध्यान से आगे की बात करेंगे। Next topic, angle between two lines. अब दो लाइंस के बीच में हम एंगल निकालना सीखेंगे बच्चे, बड़े ध्यान से। ये हमारे पास एक कार्टेशियन प्लेन है, और इस प्लेन में से ये दो लाइंस पास हो रही हैं, ठीक है जी, और ये दो लाइंस एक एंगल बना रही हैं थीटा। ये वाला एंगल हमने मान लिया थीटा वन, ये वाला हमने एंगल मान लिया थीटा टू, ये भी है इंक्लाइनेशन ऑफ लाइन और ये भी है इंक्लाइनेशन ऑफ लाइन, ठीक है जी। चले बच्चे, अब बड़े ध्यान से समझना, बहुत ही ध्यान से। तो, तो स्लोप ऑफ लाइन, ये हमने मान ली लाइन एल वन, ये हमने मान ली लाइन एल टू, तो slope of line L one M one बराबर slope of line L two M two बराबर, ठीक है जी, ये हमारे दोनों लाइंस का क्या आ गया स्लोप बच्चे। अब आप बड़े ध्यान से समझना, बहुत ही ध्यान से, बहुत ही ध्यान से समझना बेटा। अब एम वन और एम टू ये हमने दो स्लोप निकाल लिए। अब क्या थीटा वन आपका बराबर होगा थीटा प्लस थीटा टू के by using exterior angle property. दोनों तरफ टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, टेन थीटा वन बराबर टेन थीटा, नहीं नहीं एक काम करो, एक काम करो, आसान पड़ेगा इससे, इससे थोड़ा लंबा पड़ेगा। पहले ले आओ थीटा इक्वल टू कितना हो गया, theta one minus theta two, theta two को मैं इधर लिया है, ठीक है ना बेटा। अब दोनों तरफ अब टेन से मल्टीप्लाई करो, tan theta equal to tan theta one minus theta two, तो tan theta equal to formula यहाँ पर लग गया tan A minus tan B का, tan A minus tan B upon में one plus tan A tan B. अच्छा, टेन थीटा वन को आपने किससे डिनोट करा हुआ है मेरे बच्चे, एम वन से, M one minus M two upon में one plus M one M two. तो ये फॉर्मूला होता है दो लाइंस के बीच में एंगल निकालने का, tan theta equal to M one minus M two upon में one plus M one M two बच्चे। चलिए भाई अब समझो बेटा पहला नोट, इफ अगर M one minus M two upon में one plus M one M two is अगर पॉजिटिव है तो then angle will be acute. Angle क्या होगा? एक्यूट। और if m1 minus M two upon में one plus M one M two अगर इज नेगेटिव है तो एंगल will be obtuse. क्यों? या तो एंगल ये वाला भी हो सकता है या एंगल ये वाला भी। अगर ये थीटा तो ये 180 माइनस थीटा मेरे बच्चे। तो एंगल दो टाइप्स के हो सकते हैं, या तो एक्यूट या फिर ऑब्ट्यूस। वो डिपेंड करता है कि वो पॉजिटिव है या फिर वो नेगेटिव है। बात समझ में आ गई यहाँ तक? चलिए बच्चे अब कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, जो अभी तक हमने जितना भी कॉन्सेप्ट पढ़ा है उसके कॉन्सेप्ट के बेस पे हम क्वेश्चंस देखते हैं, तो बड़े ध्यान से समझना। फर्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपका, क्या बोला है उसने? Find the slope of the lines passing through the point three comma minus two and minus one comma four. हमें क्या करना है? फाइंड द स्लोप निकालना है एक लाइन का जो किस पॉइंट से पास हो रहा है, दो पॉइंट से पास हो रहा है बच्चे। तो एक लाइन का स्लोप निकालना है, मतलब ये एक लाइन है, कोई भी एक लाइन आपने मान ली बच्चे, ठीक है ना, उसका स्लोप निकालना है, दो पॉइंट से पास हो रही है बच्चे, ठीक है ना। अब जब दो पॉइंट से पास हो रही है तो स्लोप निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, आप डायरेक्ट भी जानते हो, एम इक्वल टू में बेटा y two minus y one upon में x two minus x one बच्चे। जहाँ पर आपके ये वाला पॉइंट हो गया एक्स वन वाई वन और ये हो गया एक्स टू वाई टू, तो स्लोप आप निकाल दीजिए four minus minus two upon में बेटा माइनस वन माइनस के थ्री में ही, तो एम इक्वल टू में फोर प्लस टू कितना हो गया बेटा सिक्स आपका हो गया, सिक्स अपॉन में माइनस फोर, तो स्लोप आपका आ गया बेटा माइनस थ्री बाई टू, ये आपका स्लोप आ गया बेटा इसका, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा, बड़े ध्यान से समझना। The angle between the two lines is 45 degree, the find the slope of one of them is one by two, जिसमें से एक का स्लोप है वन बाई टू, तो अदर लाइन का आपको स्लोप निकालना है बच्चे। मतलब वो कह रहा है कि ये दो लाइंस हैं, ये दो लाइंस हैं और इन दोनों लाइंस के बीच में जो एंगल बना हुआ है वो कितने डिग्री का है मेरे बच्चे, 45 डिग्री का। ये दो लाइंस हैं, एक लाइन एल वन है, एक लाइन एल टू है। The slope of line L one, the slope of line L one वो आपने मान लिया बेटा एम वन, और एम वन आपको गिवन है उसका वन बाई टू। हमें slope of line L two का हमें स्लोप निकालना है, मतलब अदर लाइन का हमें स्लोप निकालना है। लाइन एल टू का आपको स्लोप निकालना है जो क्या है आपका एम टू। इन दोनों के बीच में एंगल गिवन है, तो क्या फॉर्मूला होता है बेटा, अभी मैं पीछे आपको बता के आया हूँ। टेन थीटा इक्वल टू में क्या होता है, दो लाइंस के बीच के एंगल का formula modulus M one minus M two upon में वन प्लस के बेटा एम वन एम टू भाई।
अब टेन फोर्टी फाइव डिग्री आपका स्लोप हो गया बेटा, ये सॉरी स्लोप नहीं हुआ, मतलब थीटा आपका 45 डिग्री हो गया। एम वन आपको पता है one by two minus M two आपको निकालना है, वन प्लस बेटा one by two comma M two बच्चे आपको निकालना है, ठीक है जी। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होती है, इसको आप एलसीएम ले लीजिए, ये आया वन माइनस के टू एम टू अपॉन में बेटा टू प्लस के एम टू बच्चे। अब मॉडुलस है तो एक बार टेकिंग क्या लेंगे पॉजिटिव, और एक बार टेकिंग आप क्या लेंगे बच्चे इसको नेगेटिव। तो बड़े ध्यान से आप समझेंगे, एक बार हम लेंगे टेकिंग पॉजिटिव, मतलब मॉडुलस के बाद दो साइन होते हैं, एक प्लस का और एक माइनस का बच्चे। तो वन इक्वल टू में वन माइनस के टू एम टू अपॉन में बेटा टू प्लस के एम टू भाई, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, टू प्लस के एम टू बराबर वन माइनस के टू एम टू, ये इधर हो गया भाई थ्री एम टू बराबर वन, तो एम टू की वैल्यू आ गई बेटा वन बाई थ्री। आगे की बात करेंगे बच्चे, अब हम एक बार हम क्या करेंगे टेकिंग नेगेटिव, टेकिंग माइनस ले लेंगे बच्चे, तो वन इक्वल टू में माइनस वन इक्वल टू में वन माइनस के टू एम टू अपॉन में टू प्लस के एम टू बच्चे। क्रॉस मल्टीप्लाई आप इसमें कर देंगे बच्चे, बड़े ध्यान से समझना, क्रॉस मल्टीप्लाई आप इसमें कर दीजिए, तो माइनस के टू माइनस के एम टू माइनस के एम टू इक्वल टू में वन माइनस के टू एम टू बेटा, ठीक है जी। इधर इसको ले आइए, इधर ये आपका कितना हो गया यहाँ से एम टू, तो इक्वल टू में कितना हो गया बेटा थ्री, तो एम टू की वैल्यू आ गई थ्री। या तो स्लोप उस लाइन का हो सकता है वन बाई थ्री, या फिर उस लाइन का स्लोप कितना हो सकता है थ्री बच्चे। तो slope of other line is, other line is one by three या फिर थ्री बच्चे। यहाँ तक आपका क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चे। If the line through the points minus two comma six and four comma eight is perpendicular to the line to the point eight comma twelve and x comma twenty four, find the value of x. उसने बोला है कि एक लाइन है जो दो पॉइंट से पास हो रही है, जिसके सुंदर सुंदर से दो पॉइंट हैं, के कोऑर्डिनेट्स हैं बच्चे माइनस टू कॉमा सिक्स और फोर कॉमा एट बच्चे, और ये एक दूसरी लाइन है जो इस लाइन पर परपेंडिकुलर है। वो बच्चे जिस पॉइंट से पास हो रही है उसके कोऑर्डिनेट है बेटा एट कॉमा ट्वेल्व और एक्स कॉमा ट्वेंटी फोर बच्चे। तो हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है और इन दोनों के बीच में एंगल कितने डिग्री का है, नाइन्टी डिग्री है ना। इसको बोला हमने लाइन एल वन, इसको लाइन हमने क्या बोला एल टू मेरे बच्चे। तो बड़े ध्यान से समझना आप, the slope of line L one, तो बराबर किसके मान लिया मैंने, एम वन के। अब आप एम वन स्लोप कैसे निकाल सकते हैं, दो पॉइंट आपको गिवन है तो आपका निकल जाएगा y two minus y one upon में x two minus x one, y two minus y one upon में x two minus x one, ये फॉर्मूला होता है बेटा। एम वन इक्वल टू में तो एट माइनस सिक्स अपॉन में four minus minus two, two by six, आपका स्लोप आ गया इसका वन बाई थ्री बच्चे, ठीक है जी। अब slope of line L two equal to बेटा किसके हो गया, एम टू के। तो एम टू जो होगा बेटा बराबर वो किसके होगा, वही फॉर्मूला आपका लग जाएगा, टू पॉइंट आपको गिवन है, लाइन का हम स्लोप निकाल सकते हैं, y two minus y one upon में एक्स टू माइनस के एक्स वन, तो बेटा एम टू बराबर हो गया भाई आपके पास twenty four minus twelve upon में एक्स माइनस के एट, ये आ गया ट्वेल्व अपॉन में एक्स माइनस एट। अब उसने एक चीज आप समझिए क्वेश्चन में जो उसने बड़े ध्यान से बोली है बच्चे कि जो एल वन है वो परपेंडिकुलर है एल टू के, और जब दो लाइंस एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती हैं दोनों के स्लोप का जो प्रोडक्ट होता है वो कितना होता है बेटा, माइनस वन। ये पीछे मैं आपको बता के आ चुका हूँ, इनके स्लोप का जो प्रोडक्ट होगा वो कितना होगा, माइनस वन होगा। एम वन कितना है आपके पास, वन बाई थ्री इंटू बेटा एम टू आपके पास कितना है, ट्वेल्व अपॉन में x minus eight equal to बेटा माइनस वन, क्रॉस मल्टीप्लाई आपने करी भाई इसका, तो यहाँ से हो गया माइनस ट्वेल्व इक्वल टू में three x minus twenty four, तो थ्री एक्स इक्वल टू में ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू आ गई बेटा फोर। ये आपका आंसर आ गया भाई, एक्स की वैल्यू फोर बच्चे। चले हम आगे, चलिए बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। Calculate the slope of the line that passes through the origin, जो ओरिजिन से पास हो रही है, and the mid point of the segment joining the point this and this. उसने क्या बोला है, ये एक कार्टेशियन प्लेन है, आराम से समझना, एक लाइन है जो ओरिजिन से पास हो रही है और, और एक सेगमेंट के, एक सेगमेंट के, एक सेगमेंट के मिड पॉइंट से पास हो रही है। ये एक सेगमेंट है, लाइन सेगमेंट कोई, जो दो पॉइंट को ज्वाइन करके बना हुआ है। किस किस पॉइंट को भाई ज्वाइन करके बना हुआ है उसको समझना, किस किस पॉइंट को ज्वाइन करके बना हुआ है, जीरो कॉमा माइनस फोर और एट कॉमा जीरो को ज्वाइन करके बना हुआ है, ठीक है मेरे बच्चे। और ये वाली जो लाइन है ये ओरिजिन से पास हो रही है, ठीक है बच्चे। और ये इस लाइन सेगमेंट का मैंने नेमिंग कर दी डी ई, और ये मिड पॉइंट है तो ये बराबर है इसके, यहाँ पर मैंने नाम ले लिया कोई एम, ठीक है मेरे बच्चे। अब समझना पहले बड़े अक्षर, हमें इस लाइन का स्लोप निकालना, इस वाली लाइन का। तो आप समझिए पहले स्लोप निकालने के लिए दो चीज चाहिए होती है, एक एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन या फिर दो पॉइंट्स। एक पॉइंट पता है, दूसरा पॉइंट हम निकाल लेंगे मिड पॉइंट वाले कॉन्सेप्ट से, तो एम का कोऑर्डिनेट आ जाएगा, फिर एम और इस ओरिजिन वाले पॉइंट से हम इसका स्लोप निकाल देंगे बच्चे। तो बड़े ध्यान से आप समझेंगे। तो पहले देखो जरा, एम जो है बच्चे इस क्या है, मिड पॉइंट है मिड पॉइंट है ऑफ किसका, डीई का। तो पहले कोऑर्डिनेट ऑफ निकाल रहा हूं एम के, तो coordinate of M, mid point है तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, X one plus X two upon में two comma Y one plus Y two upon में टू, यही होता है बेटा। अब X one zero plus eight divided by two comma minus four plus zero divided by two, ये आ गया फोर कोमा माइनस टू, यहाँ का कोऑर्डिनेट आपका आ गया फोर कोमा माइनस टू। अब लाइन के दो पॉइंट्स आपको मिल गए, अब हम निकाल देते हैं स्लोप ऑफ लाइन। तो स्लोप ऑफ लाइन बराबर हो जाएगा Y two minus Y one, तो minus two minus zero upon में फोर माइनस जीरो, तो आंसर आ गया माइनस टू अपॉन में फोर, तो माइनस वन बाई टू। इस लाइन का क्या आ गया बच्चे, स्लोप आपका आ गया। ठीक है भाई, यहाँ तक आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ये कुछ NCERT के अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जैसे क्वेश्चंस आपके पेपर में आ सकते हैं, इनको जरा अच्छे से आप प्रैक्टिस कर लें बच्चे। खाली हमारा मेन मोटिव ये नहीं है कि मैं आपको NCERT, NCERT के क्वेश्चन करा दूं, कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी साथ के साथ चलते रहिए जो कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। ठीक है जी, चलिए जी अगले क्वेश्चन की हम बात करेंगे कि the slopes of the two lines are one by two and three, then find the angle between two lines. ये दो लाइंस हैं, दोनों लाइंस का आपको स्लोप गिवन है और इनके बीच का आपको एंगल निकालना है। ये लाइन एल वन है, ये लाइन एल टू है, तो इन दोनों लाइंस के बीच का आपको क्या निकालना है, एंगल, और दोनों का क्या गिवन है, slope. Slope of line L one हमने क्या मान लिया, एम वन, जो आपको गिवन है वन बाई टू बेटा। Slope of line L two आपने क्या मान लिया, एम टू, जो आपको गिवन है एम टू किसके बराबर है बेटा, थ्री के। एम टू किसके बराबर है, थ्री के। अब दोनों के बीच में एंगल निकालने का फॉर्मूला था tan theta equal to M one minus M two upon में one plus M one M two. Theta आपको निकालना है, एम वन आपके पास कितना है मेरे बच्चे, one by two minus three one plus one by two into three बेटा। यहाँ से आप कर लीजिए सॉल्व, तो टेन थीटा इक्वल टू बेटा कितना आ गया ये वन माइनस सिक्स अपॉन में बेटा, बड़े ध्यान से समझना, अपॉन में टू प्लस के थ्री भाई। अब आप देखना बेटा टेन थीटा इक्वल टू ये आपके पास कितना है मेरे बच्चे, माइनस फाइव अपॉन में फाइव, ये आपका आ गया टेन थीटा बराबर आ गया बच्चे आपके पास माइनस वन, तो टेन थीटा इक्वल टू में टेन, यहाँ पे कितना आ गया बच्चे, माइनस के वन किसके लिए होती है टेन में, फोर्टी फाइव डिग्री, तो टेन थीटा इक्वल टू मेरे बच्चे tan one eighty minus forty five, तो थीटा आपका आ गया वन थर्टी फाइव बच्चे, ये आपका आंसर आ गया। बात समझ में आ गई बच्चे? आगे बढ़े हम, चले जी। मतलब लाइंस के बीच में मैंने आपको बोला था पहले भी कि अगर एम वन अपॉन में M two minus M one minus M two upon में one plus M one M two अगर नेगेटिव आ रहा है तो एंगल हमेशा ऑब्ट्यूस बनता है, तो ये आपका एंगल क्या बन रहा है, ऑब्ट्यूस बन रहा है। अब हम बात करेंगे next, find the angle between the x axis and the line joining the point three comma minus one and four comma minus two. अब अगर हम बात करें तो ये हमारे पास एक कार्टेशियन प्लेन है और इस प्लेन में एक क्या है मेरे बच्चे, एक एक्स एक्सिस है और एक लाइन है जो इन दोनों पॉइंट से पास हो रही है, है ना बच्चे, तो लाइन इन दोनों पॉइंट से पास हो रही है। अगर देखा जाए तो थ्री कोमा माइनस वन इस क्वाड्रेंट में आएगा और फोर कोमा माइनस टू भी इस क्वाड्रेंट में आएगा। मतलब लाइन अगर हम बात करें तो लाइन कुछ इस तरीके से पास हो जाएगी, लाइन कुछ इस तरीके से पास हो जाएगी। लाइन जो है वो दो पॉइंट से पास हो रही है, थ्री कोमा माइनस वन और फोर कोमा माइनस टू, और ये वाला एंगल इनके बीच में निकालना है थीटा, ठीक है मेरे बच्चे। और ये कौन सा एक्सिस है भाई यहाँ पर, एक्स एक्सिस। तो एक्स एक्सिस और लाइन के बीच में जो एंगल बन रहा है, एक्स एक्सिस और लाइन के बीच में एक तो एंगल ये भी बन रहा है या फिर ये बन रहा है, तो ये वाला निकाल लो, वो अपना आप आ जाएगा। कोई भी दो एंगल आपके निकल जाएंगे, वो अपना आप निकल जाएंगे। देखो क्या है, ठीक है जी। आप समझिए बच्चे बड़े ध्यान से। तो एक तो लाइन हमने मान ली एल वन और एक हमने लाइन क्या मान ली मेरे बच्चे एल टू। ये दो लाइंस के बीच में एंगल का फॉर्मूला कॉन्सेप्ट लग जाएगा। तो स्लोप ऑफ लाइन एल वन आपने मान लिया एम वन, तो एम वन आप स्लोप निकाल सकते हैं क्या? ये आपका एल वन है लाइन, एल वन आप दो पॉइंट से निकाल सकते हैं बच्चे। एल वन लाइन का स्लोप एम वन आपका निकल जाएगा minus two minus minus one, मतलब Y two minus Y one upon में X two minus X one. तो एम वन बेटा आपका बराबर आ गया माइनस वन माइनस वन बच्चे, ये आपका आ गया क्या एम वन सॉल्व करने के बाद। तो यहाँ से आप सॉल्व करोगे तो माइनस वन आएगा, नीचे वन, और ये कितना आ गया बेटा माइनस। अब slope of line, line L two, उसका स्लोप आपने क्या मान लिया, एम टू। अब एम टू जो है वो एक्स एक्सिस है और एक्स एक्सिस का स्लोप हम जानते हैं कितना होता है, स्लोप ऑफ एक्स एक्सिस हमेशा जीरो होता है, स्लोप ऑफ एक्स एक्सिस हमेशा जीरो होता है और स्लोप ऑफ वाई एक्सिस हमेशा कितना होता है मेरे बच्चे, कैसे, स्लोप ऑफ एक्स एक्सिस अगर आपको निकालना है तो स्लोप निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, एम इक्वल टू में टेन थीटा। अब एक्स एक्सिस एक्स एक्सिस के साथ ही कितने डिग्री एंगल बनाएगी, जीरो डिग्री, तो एम इक्वल टू में कितना हो गया, टेन जीरो डिग्री, तो बेटा एम कितना आ गया, स्लोप ऑफ एक्स एक्सिस हमेशा कितना होता है बेटा, जीरो होता है। ठीक है जी। अब आप बड़े ध्यान से समझेंगे। अब इन दोनों के बीच में एंगल निकालने का formula tan theta equal to M one minus M two upon में one plus M one M two. ठीक है जी। अब टेन थीटा इक्वल टू बेटा एम वन कितना है, माइनस वन, माइनस ये कितना है जीरो अपॉन में वन प्लस के माइनस वन इंटू जीरो, आपका कितना आ गया मेरे बच्चे, टेन थीटा इक्वल टू भाई कितना हुआ माइनस के वन। अच्छा माइनस आ रहा है, देखो अंदर एम वन इसके लिए माइनस, तो एंगल कैसा बनेगा मेरे बच्चे, obtuse. Tan theta equal to minus के वन, तो टेन थीटा इक्वल टू बेटा minus tan forty five degree, तो टेन थीटा इक्वल टू मेरे बच्चे tan one eighty minus forty five degree, तो थीटा बराबर आ गया मेरे बच्चे वन थर्टी फाइव डिग्री। ये आपका आंसर आ गया। चलें हम आगे, नंबर नेक्स्ट, आगे की बात करेंगे बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। द थ्री पॉइंट्स हैं h comma k, x one comma y one and x two comma y two lie on the line, तो देन शो दैट दिस। अब देखो जरा उसने क्या बोला है, आपको शायद क्वेश्चन अच्छे से चमक नहीं रहा होगा, मैं फिर भी यहाँ पे बता देता हूँ। ये एक लाइन है जिस पर पॉइंट पी, पॉइंट क्यू और पॉइंट आर लाई कर रहे हैं। जो पॉइंट पी है उसके जो कोऑर्डिनेट है वो एच कोमा के है, इस क्यू के coordinate x one comma y one है और इसके कोऑर्डिनेट है बेटा x two comma y two है। ठीक है जी। और आपको ये प्रूफ करना है, प्रूफ जो करना है वो मैं यहाँ लिख देता हूँ। प्रूफ दैट आपको जो करना है वो है h minus x one into में वाई, मेरे को भी नहीं, मेरे को भी दिख रहा है तो y two minus y one into में लाना है k minus y one bracket में x two minus x one, ये आपको प्रूफ करना है। ठीक है। अब आप देखो ये एक लाइन है, ये एक सुंदर सी क्या जा रही है, लाइन जा रही है, ये एक लाइन है, ये तीनों पॉइंट इसी लाइन पे लाई कर रहे हैं। तो आप एक चीज बताइए, इन पी क्यू दो पॉइंट्स को यूज करके स्लोप निकल जाएगा लाइन का, और क्या वही स्लोप क्यू आर से होगा, क्योंकि दोनों सारे पॉइंट एक ही लाइन पे लाई कर रहे हैं। तो आप लिख सकते हैं slope of P Q क्या बराबर होगा स्लोप ऑफ क्यू आर के? क्योंकि बेटा चाहे कोई सी भी दो पॉइंट्स को बर-, कोई सी भी दो पॉइंट्स को यूज करके आप स्लोप निकालो, निकलेगा तो स्लोप लाइन का ही, और वो लाइन का स्लोप हर बार क्या रहेगा, बराबर रहेगा। तो स्लोप ऑफ पी क्यू बराबर रहेगा स्लोप ऑफ क्यू आर के। तो पी क्यू से स्लोप निकालिए कितना है, वाई वन माइनस के अपॉन में एक्स वन माइनस के एच बराबर Y two minus Y one upon में X two minus X one. अब इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, वाई वन माइनस के इंटू में X two minus X one into में एक्स वन माइनस एच, ठीक है मेरे बच्चे, एक्स वन माइनस एच और इंटू में बेटा वाई टू माइनस वाई। ठीक है भाई, ये आपकी बात समझ में आ गई। और देखो प्रूफ आपका हो गया एच माइनस एक्स वन और वही X one minus H minus common ले लिया, तो इधर भी आपका फिर आ रहा होगा, यहाँ पर आ रहा है के माइनस, तो माइनस माइनस कॉमन लेके वो कट जाएगा। तो आपका प्रूफ बच्चे इस तरीके से क्वेश्चन आपको सॉल्व करना समझ में आ गया बच्चे यहाँ तक। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, बड़े ध्यान से समझना। उन्हें बोला determine the x so that the inclination of a line of the containing the points is 135 degree. उसने बोला है हमें x की वैल्यू निकालनी है, x की वैल्यू निकालनी है और वो जो लाइन है वो x axis को एक 135 डिग्री के एंगल पे क्या कर रही है, इंक्लाइन कर रही है। किसको, x axis. Determine the x inclination of the line containing inclination of the line, तो मतलब हो गया आपका क्या, स्लोप। ये चीज समझना, इंक्लाइनेशन ऑफ द लाइन दे दिया उसने। मैं आपको पहले बता के आया था इंक्लाइनेशन ऑफ द लाइन वो एंगल होता है थीटा, स्लोप नहीं सॉरी, थीटा एंगल होता है जो लाइन एक्स एक्सिस के साथ बनाती है इन पॉजिटिव डायरेक्शन में। तो ये आपके पास आ गया थीटा, और ये लाइन दो पॉइंट से पास हो रही है, एक्स कॉमा माइनस थ्री से और बच्चे टू कॉमा फाइव से, ये दो लाइन पॉइंट से पास हो रही है। ठीक है मेरे बच्चे, अब बड़े ध्यान से समझना। स्लोप ऑफ लाइन एक तो आपका निकल जाएगा किस, किससे मेरे बच्चे, टेन थीटा से, और वो कितना है टेन वन थर्टी फाइव डिग्री, और टेन वन थर्टी फाइव की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन। ये आपको हमेशा याद रहनी चाहिए, ठीक है जी। और एक स्लोप ऑफ लाइन किससे निकल जाएगा, दो पॉइंट से, तो वो बताइए क्या हो जाएगा, five minus minus three upon में टू माइनस एक्स, तो वो कितना हुआ एट अपॉन में टू माइनस। अब दोनों एक ही लाइन के स्लोप है, तो बेटा माइनस वन बराबर हो जाएगा एट अपॉन में two minus x, cross multiply कर दीजिए, minus two plus x equal to eight, तो एक्स की वैल्यू आ गई। यहाँ तक आपको क्वेश्चन समझ में आ गया। चले भाई आगे बढ़ेंगे। Find the value of x, which of the points are collinear. हमें x की वैल्यू निकालनी है अगर ये पॉइंट्स क्या है, कोलिनियर। कोलिनियर का मतलब है ये पॉइंट्स ए की पॉइंट, ये पॉइंट्स ए की लाइन पर क्या कर रहे हैं, लाई कर रहे हैं। X comma minus one, two comma one और फोर कॉमा फाइव, और इन पॉइंट्स के हमने मान लिया ए बी और सी पॉइंट्स को, उनके कोऑर्डिनेट्स आपके पास गिवन में। तो आप मुझे बताइए अगर ये कोलिनियर हैं तो तीनों एक ही लाइन पे हैं, इसलिए स्लोप ऑफ ए बी क्या बराबर होगा स्लोप ऑफ बी सी के? अब स्लोप ऑफ ए बी आप बताइए, one minus minus one upon में बेटा two minus x equal to five minus one upon में फोर माइनस टू, तो टू अपॉन में टू माइनस एक्स बराबर हो गया फोर अपॉन में टू, टू इधर कैंसिल हो गया तो और इस वाले टू से टू हो गया, तो वन अपॉन में टू माइनस एक्स बराबर हो गया वन, तो two minus x equal to बेटा वन, तो एक्स की वैल्यू आ गई भाई आपके पास कितनी आ गई बच्चे, वन। ये आपका कितना आ गया मेरे बच्चे, एक्स की वैल्यू वन आपकी आ गई। चलें हम आगे, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उसने बोला है the slope of a line is double the slope of another line. एक लाइन का जो स्लोप है वो दूसरी लाइन के स्लोप के डबल के है। If tangent of the angle between them is one by three, अगर इनके बीच का जो टेंजेंट एंगल है मतलब टेन थीटा एंगल वो वन बाई थ्री है, तो find the slope of the other line. ठीक है मेरे बच्चे, उसने बोला है कि एक लाइन है, एक दूसरी लाइन है, ठीक है मेरे बच्चे, इनके बीच का जो टेंजेंट एंगल है मतलब टेन थीटा वो बराबर है वन बाई थ्री के। एक लाइन का स्लोप दूसरी लाइन के स्लोप के डबल है। ये लाइन एल वन, ये लाइन एल टू। ठीक है मेरे बच्चे, तो बड़े ध्यान से समझिएगा। The slope of line L one आपने क्या मान लिया, एम। ठीक है बच्चे, आपने क्या मान लिया वो एल वन। ठीक है जी, क्योंकि दो लाइन का, दो लाइन्स आपको गिवन है। अब slope of line L two, अब आपने क्या मान लिया एम टू। ठीक है जी, दूसरी लाइन का आपने स्लोप क्या मान लिया एम टू, दोनों का। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या गिवन है, एक लाइन का स्लोप दूसरी लाइन के स्लोप के डबल है, एम वन बराबर है टू एम टू। ठीक है बेटा, अब दोनों में एंगल आपको गिवन है, तो दो लाइंस के बीच का एंगल निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो कितना होता है, पहले हम उसके बारे में बात करते हैं। क्या होता है, tan theta equal to M one minus M two upon में one plus m one m two, यही होता है। टेंजेंट आपको गिवन है क्वेश्चन में, तो टेंजेंट ऑफ द एंगल का मतलब आपको टेन थीटा गिवन है डायरेक्ट, जो कितना है मेरे बच्चे वन बाई थ्री, तो वन बाई थ्री इक्वल हो गया एम वन की वैल्यू कितनी है two M two minus M two upon में one plus two M two dot M two. Cross multiply करने से पहले पहले इसको सोल्व कर लेते हैं। एम टू अपॉन में one plus two M two का होल स्क्वायर, ठीक है जी। अब मॉडुलस है तो एक बार टेकिंग प्लस और एक बार टेकिंग माइनस, एक बार टेकिंग पॉजिटिव, ठीक है जी। तो one by three equal to M two upon में one plus two M two का होल स्क्वायर, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, one plus two M two का होल स्क्वायर इक्वल टू में थ्री एम टू, तो टू एम टू का whole square minus three M two plus one equal to zero. इसकी मिडल टर्म स्प्लिटिंग कर देंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है, minus two M two minus M two plus one equal to zero. Two M two यहाँ से कॉमन आया, अंदर बचा बेटा M two minus one, minus one common आया, M two minus one equal to zero. तो एक आपका एम टू आ गया वन, एक आपका बना यहाँ से एम टू माइनस वन और एक टू एम टू माइनस वन। तो एक आपकी एम टू की वैल्यू आ गई बेटा वन और एक आपकी एम टू की वैल्यू आ गई वन बाई टू। और जब आपका एम टू आपका वन है, एम टू यहाँ रखेंगे तो एम वन आपका आएगा टू, और जब आप M two one by two है तो एम वन हो जाएगा वन। देख लो दोनों एक दूसरे के ट्वाइस हैं, ठीक है बच्चे। दूसरी बात, अब हम एक केस और लेके अभी सॉल्व करेंगे जिसमें हम लेंगे टेकिंग नेगेटिव, ठीक है बच्चे, टेकिंग नेगेटिव। अब जब हम इसको टेकिंग नेगेटिव यहाँ से लेंगे तो minus one by three equal to में, या कुछ भी कर लो, माइनस इधर लगा लो या उधर लगा लो, वन बाई थ्री इक्वल टू में माइनस एम टू अपॉन में वन प्लस टू एम टू का होल स्क्वायर। बेटा इसको सोल्व करेंगे, ऐसे यहाँ से क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी एम टू का square plus three M two plus one equal to zero. जब आप इसकी मिडल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे तो वो हो जाएगा two M two plus M two plus one equal to zero.
यहाँ से हुआ ये टू एम टू कॉमन लिया, M two plus one plus one common लिया, M two plus one equal to zero. तो यहाँ से आया two M two plus one और M two plus one equal to zero. तो एक तो एम टू की वैल्यू आ गई माइनस वन बाई टू और एक एम टू की वैल्यू आ गई माइनस वन। और जब आप यहाँ पर इसको पुट कर देंगे यहाँ पर इसमें, वहाँ से भी आपकी एम वन की दो वैल्यूज आ जाएंगी। जब M two minus one by two होगा तो आपका एम वन आ जाएगा बच्चे। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस के वन, और जब वो माइनस वन होगा तो आपका एम टू हो जाएगा मेरे बच्चे माइनस के टू। बात समझ में आ गई। तो स्लोप जो भी है लाइन का वो आ गए स्लोप्स, या तो वन या टू होगा, या वन बाई टू और वन होगा, या माइनस वन बाई टू और माइनस वन होगा, या माइनस वन और माइनस टू होगा। ये होंगे लाइन के स्लोप। बात समझ में आ गई। चलिए तो बच्चे यहाँ तक हमारे ये क्वेश्चंस थे जो एक्सरसाइज 9.1 पे बेस हैं। अब आप एक्सरसाइज 9.1 आराम से कर सकते हैं। तो करने के बाद अगर किसी बच्चे का कोई भी डाउट्स आता है तो आप हमारे को कमेंट सेक्शन में लिख सकता है बच्चे। ठीक है जी, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।